नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar. मैं हूं आपके साथ असलम अब्बास। लंबे अरसे के बाद anand mohan जेल से बाहर आए, उसके बाद वो कई कार्यक्रमों में शामिल होते हुए देखे गए हैं। लेकिन नया अपडेट जो anand mohan से निकलकर सामने आया हो, ये अपडेट यह है कि anand mohan ने मुख्यमंत्री nitish kumar से मुलाकात की है। ये मुलाकात किस लिए हुआ है, क्या कारण रहा है, इसका अभी कोई स्पष्ट जानकारी नहीं निकल कर आया है। लेकिन दो नेताओं के बीच में मुलाकात हुआ है तो ज़रूर समझिए कि राजनीतिक बातें जरूर हुई होगी। अगर दूसरे पक्ष की बात करें तो anand mohan जो जेल में सजा काट रहे थे, वो तत्कालीन गोपालगंज के डीएम जी कृष्णैया हत्याकांड में आरोपित थे, जिसके आरोप में उन्हें जीवन आजीवन कारावास का जो सजा जो काट रहे थे, उससे बिहार सरकार उन्हें परिहार देकर बाहर निकाली थी। लेकिन जी कृष्णैया की पत्नी उमा कृष्णैया ने और आईएएस एसोसिएशन ने Supreme Court में इसको चैलेंज किया। तो शायद मुख्यमंत्री nitish kumar से anand mohan की मुलाकात राजनीतिक बातों के साथ साथ, राजनीतिक मुद्दों के साथ साथ इस Supreme Court की सुनवाई पर भी शायद चर्चा जरूर हुई होगी, ऐसा उम्मीद लगाया जा सकता है, अनुमान लगा सकते हैं, क्योंकि Supreme Court ने बिहार सरकार से इस मामले में जवाब भी मांगा है। बात अगर anand mohan की करें तो जब से वो जेल से बाहर आए हैं, anand mohan लगातार कभी अररिया के फारबिसगंज में तो कभी सासाराम में, कई जिलों में घूम घूम कर क्षत्रिय समाज का जो कार्यक्रम है उसमें शामिल होते रहे हैं और क्षत्रिय समाज को अपनी आवाज़, अपनी जो हैसियत है उसके बारे में जागृत करने का काम भी कर रहे हैं। अगर हालिया बात करें तो सासाराम में वो महाराणा प्रताप के उपलक्ष्य में आयोजित कार्यक्रम के दौरान उन्होंने अपने समर्थकों को संबोधित करते हुए साफ तौर पर कहा है कि हम लोग समाज और देश में कितना योगदान दिए हैं, कितना कुछ काम किए हैं, उसको भुलाइए नहीं, आप लोग जागिए और जागने के बाद अपने लिए सोचिए। साथ ही साथ वहां से ऐलान करते हुए anand mohan ने साफ तौर पर कहा है कि पटना के गांधी मैदान में आगामी अक्टूबर नवंबर में लाखों लाखों की संख्या में भीड़ को पहुंचाना है और गांधी मैदान को भर देना है। तो आप समझिए कि 2024 लोकसभा चुनाव से पहले मुख्यमंत्री nitish kumar के साथ मुलाकात और फिर सासाराम में इस तरह का ऐलानात के बाद आप समझ सकते हैं कि जरूर राजनीतिक बातें हो रही होगी, जो शायद 2024 के राजनीतिक पिच पर पूरे जोर खोश और दमखम के साथ anand mohan का राजनीतिक विरासत की जो पहले बात की जाती थी, यानी कि जेल में जाने से पहले, वो शायद फिर राजनीतिक जो है फिर से चमके और चमकाने की कोशिश हो सकती है। तो दूसरी तरफ Supreme Court का जिस तरीके से बिहार सरकार से जवाब मांगा गया है, उसमें anand mohan के छोड़ने के कारण के बारे में पूछा गया है। अगर anand mohan के छोड़ने के कारण के बात में कहें तो इसमें चैलेंज देने वाले में आईएएस एसोसिएशन और जी कृष्णैया जो तत्कालीन गोपालगंज के डीएम थे, उनकी पत्नी उमा कृष्णैया भी हैं। तो इस मामले पर भी चर्चा जरूर हुई होगी, ऐसा उम्मीद आप लगा सकते हैं। फिलहाल मुख्यमंत्री nitish kumar के साथ anand mohan की मुलाकात आप तस्वीर खुद देख रहे हैं, आप समझ सकते हैं कि इस मुलाकात के बारे में क्या कुछ बात हुआ होगा। आप अपनी कमेंट करके हमें राय जरूर पहुंचाइए। इसी तरह की दूसरी खबर को देखने के लिए आप हमारे साथ बने रहें।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।